आज हम एक बहुत ही जागरूक किसान के पास पहुँचे हैं गांव गंदासपुर में। इन्होंने तीन तरीके अपनाए हैं जी ट्रंच विधि में। तीन फसल लगा रखी हैं और हर खेत में अलग फसल लगा रखी है गन्ने के साथ में। आज इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छी जानकारी हमारे किसान भाइयों को मिलने वाली है, इसलिए किसान भाइयों पूरी वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें। अब मिलते हैं एक बार किसान भाई से। नमस्कार जी।
राम राम जी।
तो आप पहले अपने एक बार परिचय दे दो जी।
गांव गंगदासपुर जट,
जिला?
जिला सहारनपुर।
जिला सहारनपुर। और नाम आपका?
नाम है विनीत कुमार।
नाम विनीत कुमार, बहुत अच्छे जी। तो आपने जो गन्ने की बुआई की थी, ये गन्ने की बुआई आपने कब करी थी जी?
बंद करो।
तो कब की जी इसकी बुआई?
दस अक्टूबर को करी जी।
दस अक्टूबर को।
हाँ जी।
तो आपने जो था पहले ही पौध तैयार कर रखी थी, कैसे किया था?
पहला पहला पौध तैयार करी थी जी पन्ने पे।
पह, पहले पौध तैयार कर दिया अलग से भाइयों, और उसके बाद ये जो खूड़ से खूड़ की दूरी है ये कितनी रखी जी आपने?
पाँच फीट है जी।
पाँच फीट। और फिर पौधे से पौधे की दूरी
पौधे पौधे पूरी दूरी है डेढ़ फुट जी।
डेढ़ फीट। तो भाइयों अब हम जो मेन चीज़ है उस प्लस पॉइंट पे पहुंचने वाले हैं। इन्होंने जो है देखो पशुओं के लिए बरसीम बोई है, तो इस खेत में आपने बरसी बो रखी जी, उससे क्या लाभ मिलेगा?
हाँ जी बरसी बोई। बस पहले सोच रहे थे बरसी बोलेंगे, फिर सोचा गन्ना भी बो देंगे और बरसी भी, दोनों चीज़ होगी।
जब बरसी हमारी तैयार हो जाएगी तो हमारे पशुओं के लिए इस्तेमाल होगी, चारा है।
हाँ जी हाँ।
और जब दो कटिंग होने के बाद में आप इसे जुताई भी कर सकते हैं tractor के द्वारा,
हाँ फिर जुताई भी कर देंगे जी, जब बड़ी सी हो जाएगी खाद लगेगा इसका।
ज़मीन में खाद लगेगा।
हम्म।
तो साथियों ये तो था पहला प्लॉट। अब हम दूसरे प्लॉट में चलते हैं। उन्होंने इन्होंने दूसरे प्लॉट में कुछ और लगाया, अब उसकी जानकारी लेते हैं, अब आगे चलते हैं। तो किसान भाइयों अब हम भाई जी के दूसरे प्लॉट पर आ चुके हैं। अब आप देख सकते हैं इसमें सरसों लगाई गई है, साथ में गन्ना है। मेथड सेम वही है, दूरी भी सेम वही है। और सरसों लगाई थी तो ये सरसों किस प्रकार बुआई करी सरसों की इसमें?
सरसों का पहला बीज बखेर दिया था जी, फिर खूड़ पाड़ दिए साठ इंच पे, साठ इंच पे, फिर गन्ना बो दिया।
अच्छा जी जी
पौध पौध रखी वो अपनी।
उसके अच्छा अच्छा, वो जो पौध तैयार थी फिर खुड्डों में पौध लगा दी।
हाँ पौध रख लीजिए।
तो देखो भाइयों कितना बढ़िया बेनिफिट मिलेगा। सरसों बहुत ही शानदार तैयार हो रही है और सरसों कटाई के बाद में एकदम से गन्ना तैयार मिलेगा। और अब तीसरा खेत देखते हैं जी इनका, उसमें हमारे भाई ने क्या लगा रखा है। बहुत ही इनोवेटिव फार्मर है, बहुत जागरूक है, हर साल नए नए एक्सपेरिमेंट खेतों में करके देखते रहते हैं। अब आगे अगले खेत पर चलते हैं। तो किसान साथियों अब हम अगले प्लॉट पर पहुंचने वाले हैं, उसमें देखते हैं गन्ने के साथ में भाई जी ने क्या लगा रखा है। बदलाव जरूरी है क्योंकि बदलाव होता रहेगा तो किसान के आमदनी के जरिए आगे खुलते रहेंगे। अब हम देखते हैं इसमें क्या लगा रखा है इन्होंने।
तो देखें भाइयों, अब हम पहुंच चुके हैं अगले प्लॉट पर इनके। इसमें देखें इन्होंने यहाँ पर चना लगाया हुआ है, बहुत ही अच्छा चना लग रहा। अब इस चने के बारे में जानकारी लेते हैं और आपको एक बार दिखाता हूँ मैं। पौधे से पौधे का गैप डेढ़ दो फीट के आसपास है, बहुत ही एक समान जमा हुआ है, कहीं पे कोई भी गैप इसमें है नहीं। अब थोड़ी जानकारी लेते हैं जी। तो आपने इसमें जो अपनाया था जी, वो क्या तरीका अपनाया था इसका बुआई का चने का?
इसका भी चना बखेर का बो दिया था जी, फिर ऊपर मैडी मार दी, फिर बाद में खूड़ पाड़ दिया।
बाद में खुड़ निकाल लेते। तो ये जो चना है जी, आपने किस पर्पज से तैयार करा, किस तरीके से इस्तेमाल करोगे, इसे पकाओगे या साग में पहुँचाओगे?
ये नहीं पकावेंगे जी। अब तो एक एक बार इसकी लो काट देंगे ऊपर से, ये फुटेगा फिर दोबारा,
तो ये जो कटिंग करवाओगे इसका क्या करोगे?
ये फुटाव करेगा, ये पीठों में बिक जाएगा।
ये पीठ में चला जाएगा।
हाँ
तो पीठ में तो काफ़ी अच्छे रेट मिल जाएगा जिसके शुरू के।
हाँ जी।
तो कटिंग का देखो भाई दो लाभ मिलेंगे, एक तो थोड़ी सी आमदनी भी हो जाएगी और वो जो कटिंग होगा ना उसके बाद इसमें टिलरिंग फुटाव होगा और पौधा जो है मजबूत होकर चलेगा। तो चने की फसल जो है इसमें पानी की तो ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं जी,
ना जी ना, पानी नहीं दिया था।
कम पानी में तैयार हो जाएगा।
हाँ पानी तो ईख के खुड़ खुड़ में दिया।
केवल खूड़ खूड़ में पानी आता है, ऊपर ही फसल तैयार हो रही है भाइयों। तो भाइयों बदलाव की बहुत आवश्यकता है, अगर बदलाव करेंगे तभी हमें कुछ आगे का रास्ता मिलेगा, क्योंकि परंपरागत तरीके से खेती करते बहुत दिनों से चले आ रहे हैं। और सोचने वाली बात यह है भाइयों, हमारे किसान भाई जो है आखिर क्यों नए नए बदलाव कर रहे हैं, क्योंकि खेती जो है नुकसान का सौदा भी नहीं कह सकते, लेकिन आमदनी बहुत सीमित रह गई है। अगर हम बदलाव करेंगे तो हमारे आमदनी के जरिए भी बढ़ेंगे, इसीलिए हमारे भाई जो है नए नए बदलाव करके खेती में देख रहे हैं और इसमें सफल भी हो रहे हैं। और भाइयों जागरूक होने की ज़रूरत है, ऐसा कुछ नहीं है कि हम से सोचते हैं अगर हम नया बदलाव करेंगे हमें नुकसान होगा, ऐसा कुछ नहीं है। नुकसान होने के अगर हम अच्छी तरीके से करते हैं, मैनेजमेंट हमारा सही है, नुकसान होने का संभावना बहुत कम रहती है। तो साथियों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। नमस्कार।